अंग्रेजों ने इस देश में बहुत सारे कानून बनाये थे डिवाइड और रूल करने के लिए, लूटने और बांटने के लिए, लेकिन कांग्रेश ने भी बहुत से कानून बनाये इस देश को डिवाइड और रूल करने के लिए और लूटने और बांटने के लिए 1991 में पहला कानून बनाया प्लेसेजाव वर्षिप एक्ट और हिंदू जैन बौध सिख के लिए कोट का दर्वाजा बंद कर दिया 1992 में दूसरा कानून बनाया इस देश को हिंदू और मुस्लिम में बांट दिया आलब संख्यक बाउसंख्यक में बांट दिया हिंदू ला हिंदू जैन बहुत सिख पे लागू होता है लेकिन हिंदू को मिजर्टी बना दिया सिख जैन बहुत को माइनाटी बना दिया यह इसकी डिवाइड रूल की पॉलिटिक्स थी और तीसरा जो सबसे घटिया कानून बनाया कांग्रेस ने नाइंटीन नाइटिफाइफ में जिसको कहते हैं वक पेर जिसको मैंने सुप्रिम कोट में चैलेंज किया है और इसकी अगली सुन्वाई भी सूप्रिम कोट में वहोगी क्योंकि ने हाइइड को से ट्रांस्वर officer वो भी Muslim, एक उसमें जो scholar वो भी Muslim, एक मुतवल्ली वो भी Muslim और उसके पास इतनी power दिया हुआ है कि किसी भी जमीन पे जाके कहदे ये जमीन वक्फ की है, तो आप उसके order के खिलाफ, उसके notice के खिलाफ nearby court में भी नहीं जा सकते, आपको जाना पड़ेगा वक्फ ट्रेबुनल में, कहने का मतलब, अगर मेरट में या मुझफण नगर में किसी की जमीन पे वक्फण बोर कह दे ये वक्फ की जमीन है, तो वो मेरट की court या मुझफण नगर की court में नहीं जा सकता, उसको जाना पड़ेगा लखनो, जो मेरट मुझफण नगर से 700 किलोमेटर दूर है, और वहां जाके अपनी सफाई देनी पड़ेगा, और सफाई किसके सामने देना है, उसी tribunal के सामने, उसी बोड के सामने, जिसने कहा ये जमीन वफ की है, तो वफ बोड चोर हो गया, वही वख बोड दरोगा बन गया, वही वख बोड जज बन गया, वही वखिल बन चुका है, ऐसा कानून हिंदूों के लिए नहीं है, ऐसा कानून जैन के लिए नहीं है, ऐसा कान कानून में इतनी शक्तियां दे दिया है कि वह बोर्ड को नोटिस इशू करने के पहले कोई जाज पड़ताल भी नहीं करना उसको जहां मन चाहे वहाँ नोटिस इशू कर दे इसके चक्कर में यह वक बोर्ड वसूली कर रहा है लोगों को धमकाता है कि हम इसको वक्त की कर लो मुस्लिम बन जाओ तो इस तरीके से 36 गड़ के एरिया में महारास्टा के एरिया में और भी जहां पर पिछड़े लोग रहते हैं गरीब रहते हैं जिनको नियम कानून ज्यादा नहीं पता वहां पर यह कारण भी बन गया है इसलिए मैं कह रहा हूं यह कानून खतम ह बोलिए 1991 के वर्षीप एड के खिलाब बोलिए 1992 के माइनाटी क्मिशनettes के खिलाब बोलिए और 1995 की वकफएड के खिलाब बोलिए यह तीनों कानून कांगरेस ने भारत में डिवाइड एंड रूल के लिए बनाया था, सत्ता के लिए बनाया था, मुस्लिम अपीजमेंट के लिए बनाया था, और जितनी दोसी कांगरेस है इस कानून को बना के, उतने हैं दोसी वो लोग है, जो इस कानून पे मौन है, जो लोग इन तीनों कानूनों के खिलाब बोलिए, इस देश में सम्विधान है, जो कानून होना चाहिए, उस सब के लिए होना चाहिए, अगर वक्फ एट जैसा कानून सब के लिए होता तो बास समझ में आती थी, लेकिन केवल मुस्लिम्स के लिए ऐसा कानून, बाकि किसी को ऐसा कान कंस्रीटिशन के इसके के के घृष्श घैज़न से करदा सि However, Bak Van ऐृष्ट पर्पार्दी यह यहूराई है यह सब बराबर हैं तो कानून सब के लिए एक होना चाहि feather कामन होना चाहिए इस तरीके से मुसदिम्स के लिए कानून अलग perform अक्रिफ कि खिलाफ है Constitution के basic structure के खिलाफ है इसलिए इस कानून को मैंने challenge किया है मैं सबसे निवेदन करता हूं इस कानून के खिलाफ बोलिए social media में बोलिए publicly बोलिए सड़क पे उतरिए सांसदों का घहराओ करिए अपने विधायकों का घहराओ करिए क्योंकि ये समाधान सड़क संसद सुप्रिम कोट से होगा आप अगर संसद नहीं है सुप्रिम कोट नहीं आ सकते हैं तो कम सड़क पे उतरिए इस कानून इन तीनों कानूनों के के खिलाफ आवाज उठाइए जय हिंद जय भारत